Welcome to exam तक। आज है उनतीस अक्टूबर और उनतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के सभी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। कल से ही चर्चा में रहा खेल रत्न पुरस्कार, क्या यह दिया जा चुका है, नहीं दिया गया है, अभी हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल बात करेंगे। फैजाबाद जंक्शन का नया नाम रखा गया है, संभव कार्यक्रम लॉन्च किया गया, उज्बेकिस्तान के नए राष्ट्रपति चुने गए। बहुत सारे current affairs के क्वेश्चंस हैं जो कि वेरियस एग्जाम्स के लिए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट। सो आप लोग इस कंप्लीट वीडियो को लास्ट तक देखिएगा एंड शेयर कीजिएगा। लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको देना है। तो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में जो उत्तर प्रदेश सरकार ने किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अयोध्या कैंट रेलवे स्टेशन कर दिया है? तो आपको नए नाम की सूची में एक और नया नाम जोड़ना पड़ेगा, अयोध्या कैंट रेलवे स्टेशन। ये जो है किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर कर दिया गया है? तो ये अभी रिसेंटली मैं आपको बताऊं तो फैजाबाद जंक्शन जो है उसका नाम बदलकर अभी अयोध्या कैंट रेलवे स्टेशन कर दिया जाएगा। सो ये बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, फैजाबाद जंक्शन जो है अभी है। अच्छा, इससे पहले फैजाबाद जो जिला था ना उसका नाम बदलकर अयोध्या जिला भी रख लिया गया था। तो काफ़ी कुछ यहाँ पर चेंजमेंट हुए हैं, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। अच्छा, एक साल पहले शायद दो हज़ार उन्नीस में मुगल सराय जो रेलवे स्टेशन था ना उसका नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय भी रखा गया था, वो आपको याद रखना है। बाकी इलाहाबाद तो पता ही है, प्रयागराज पूरे शहर का ही नाम बदल दिया गया। तो ये सब आपको नाम बदलने की प्रथा बीजेपी राज में थोड़ी सी ज़्यादा याद रखनी पड़ेगी, ठीक है जी। अब उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो यहाँ पर चार सौ तीन है विधानसभा की सीटें, ठीक है जी, एंड अस्सी है लोकसभा की सीटें, इकतीस है राज्यसभा की सीटें, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा है, मैक्सिमम है, तो ये इंपॉर्टेंट याद रखनी। यहाँ की तीनों की तीनों, यहाँ की जो विधान परिषद है ना उसमें भी सीटें शायद सबसे ज़्यादा हैं, एक सौ साठ एक सौ सत्तर के आसपास है, उसका मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, लेकिन विधान परिषद में भी सबसे ज़्यादा सीटें पूछ ले तो उत्तर प्रदेश की ही है। विधान परिषद बाय the way सात स्टेट में ही है। आ, इसके अलावा अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश की तो योगी आदित्यनाथ यहाँ के सी एम मिलेंगे एंड आनंदीबेन जो है ये है राज्यपाल, आपको याद रखना है। बाकी अगर बात की जाए कैपिटल क्या मिलेगी, कैपिटल मिलेगी लखनऊ। लखनऊ की नई I P L team शामिल हुई है, ये आपको याद रखना। साथ में अहमदाबाद की भी शामिल हुई है। लखनऊ में जो स्टेडियम है उसका नाम अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम है। कानपुर में जो स्टेडियम उसका नाम क्या है, ग्रीन पार्क स्टेडियम। ये उत्तर प्रदेश के दो प्रमुख क्रिकेट स्टेडियम है जहां पर इंटरनेशनल लेवल के मैचेस होते हैं, तो ये दोनों आपको याद रखना है। लखनऊ किस नदी के किनारे, गोमती नदी के किनारे है। कानपुर गंगा नदी के किनारे, वाराणसी गंगा नदी के किनारे, इलाहाबाद जो है गंगा प्लस यमुना दोनों के किनारे हैं। ये सब आपको उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट अगर बात करें सेकंड क्वेश्चन की, सेकंड क्वेश्चन है हाल ही में किस मंत्रालय ने जो है संभव कार्यक्रम लॉन्च किया है? तो संभव कार्यक्रम जो है किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है हाल ही में, रिसेंटली, आपको याद रखना है। ये अभी सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय यानी कि M S M E, micro small and medium enterprise जो मिनिस्ट्री है उसने ये लॉन्च किया है, आपको याद रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। एंड अगर बात की जाए यहाँ पर संभव कार्यक्रम की, तो ये जो है M S M E minister Narayan Rane ने इसको लॉन्च किया है। क्यों लॉन्च किया है? स्टूडेंट में अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो है स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए, इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर लगभग एक हज़ार से ज़्यादा कॉलेजेस के डेढ़ लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो है अगले एक महीने तक इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। मतलब इसमें जो है जन जागरूकता अभियान की तरह ये चलाया जाएगा। एंड संभव में क्या होगा, एक तरह से अपना स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए, इकोसिस्टम क्रिएट करने के लिए जो है, एंड बहुत सारे स्टार्टअप्स की सफलता की कहानियाँ बताने के लिए ये अभी जो है कार्यक्रम शुरू किया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि संभव जो है ये एम एस एम ई मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है। गृह मंत्रालय अभी किसके पास है? गृह मंत्रालय अमित शाह के पास में। शिक्षा मंत्रालय किसके पास है? धर्मेंद्र प्रधान के पास में। संस्कृति मंत्रालय प्रहलाद जोशी है ना, तो वो है संस्कृति मंत्रालय, ठीक है ना। बाकी एम एस एम ई मिनिस्टर आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात करें थर्ड क्वेश्चन की, थर्ड क्वेश्चन जिसके बारे में कल से ही चर्चा में लगी हुई है। एक तो जो न्यूज वेबसाइट होती है वो हमेशा कंफ्यूज क्रिएट करती है, कभी भी एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं देती है, और थोड़े बहुत आप भी इतने ही होते हैं, आप बस हेडलाइन ही देखते हैं एंड उसके बाद आप भी लग जाते हैं कि हाँ ये अवार्ड मिल चुके हैं, किसको मिले हैं, अब याद करने लग जाओ। मैं आपको नाम बताता हूँ, इतने नाम बताऊँगा, याद करने लग जाना। दो हज़ार इक्कीस ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कारों के लिए कितने लोगों को नामित किया है? ये अगर बात की जाए इनको नामित किया है, अभी अभी इनको मिला नहीं है, इन लोगों का ग्यारह लोगों का नाम भेजा है। अब इन ग्यारह लोगों में अगर बात की जाए कमेटी बैठती है एक, तो वो कमेटी डिसाइड करेगी कि इन ग्यारह में से किन को मिलेगा। तो ये आपको याद रखना, खेल रत्न पुरस्कारों के लिए कितने लोगों को नामित किया है, तो ग्यारह, ये संख्या तो जरूर याद रखना, ग्यारह लोगों को नामित किया है। अर्जुन पुरस्कारों के लिए बीस लोगों को नामित किया, जिसमें शिखर धवन भी मिलेंगे आपको। और यहाँ पर अगर बात की जाए ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार ग्यारह लोगों को नामित किया है। पहले ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कारों के बारे में जान लीजिए। ये जो खेल रत्न पुरस्कार है ना, ये स्टार्ट हुए nineteen ninety one ninety two के दौरान, और पहला बार किसको मिला? विश्वनाथन आनंद को मिला था, ये भी आपको याद रखना। उस समय इसका नाम था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। उस समय क्या दो हज़ार इक्कीस तक राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड ही था। ओलंपिक के बाद जो है इसका नाम बदलकर जब हॉकी टीम ने अच्छा परफॉर्मेंस किया और राजीव गांधी का नाम सरकार को हटा नहीं था, तो फिर ध्यानचंद के नाम रख लिया। तो ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जो है ये इसकी फुल फॉर्म है। पच्चीस लाख ये इसकी प्राइज मनी है, जो कि पिछले साल ही इंक्रीज की थी, इसलिए थोड़ा सा याद रखना।
अच्छा, अर्जुन अवार्ड, फिर ये ध्यानचंद तो खेल के क्षेत्र में सबसे ऊंचा अवार्ड है, फिर अर्जुन अवार्ड तो इनके बाद में स्टार्ट हुआ होगा जी नहीं, नाइनटीन सिक्सटी वन में अर्जुन अवार्ड शुरू हो चुके थे। पिछले चार वर्षों की अच्छी परफॉर्मेंस के आधार पर अर्जुन अवार्ड्स दिए जाते हैं, ये आपको याद रखना, उन्नीस सौ इकसठ से ही शुरू हो चुके थे। अब अगर बात की जाए यहाँ पर दो हज़ार इक्कीस के लिए जो ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कारों के लिए किन को नामित किया है, तो मोस्ट ऑफ वो खिलाड़ी मिलेंगे आपको जिन्होंने ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता है। नीरज चोपड़ा मिल जाएंगे आपको, रवि दहिया, इन्होंने हालांकि सिल्वर मेडल जीता है, फिर भी इनको अपॉइंट किया गया है। साथ में अगर बात की जाए, मैं कुछ और नाम भी बता लेता हूँ यहाँ पर, एक सेकंड रुक जाइए। पी आर श्रीजेश, ये जो हॉकी टीम के हैं, अगर बात की जाए गोलकीपर है पी आर श्रीजेश, इनको आपको इनका नाम कैसे याद रखना, केरला टूरिज्म ने इनको जो है एडवेंचर ब्रांड एम्बेसडर भी नियुक्त किया था पी आर श्रीजेश को। फिर लवलीना बोहेनगेन मुक्केबाजी में इन्होंने जो है अगर बात की जाए ब्रॉन्ज मेडल जीता था। साथ में सुनील छेत्री फुटबॉल में एंड मिताली राज क्रिकेट में, प्रमोद भगत बैडमिंटन में, सुमित अंतिल एथलेटिक्स से, अवनी लेखरा निशानेबाज से, कृष्णा नागर बैडमिंटन से, मनीष नरवाल ये भी बैडमिंटन निशानेबाज से हैं। एंड ये जो है ग्यारह के ग्यारह खिलाड़ी हैं। अब इनमें से यहाँ से आप लोग देख लीजिए लगभग ये सारे के सारे जो है पैरा ओलंपिक से संबंधित हैं। फिर ऊपर वाले अगर बात की जाए ये चार लोग जो हैं ये अगर बात की ओलंपिक से संबंधित है, तो चार प्लस ये ऊपर वाले चार एंड ये जो है अगर बात की जाए पाँच, तो नौ खिलाड़ी तो ओलंपिक एंड पैरालंपिक से ही लिए गए। इसीलिए उनतीस अगस्त को इस बार नहीं दिए गए, क्योंकि उनतीस अगस्त को ही दिए जाते हैं हर एक बार खेल दिवस के अवसर पर, लेकिन इस बार लेट किया है। अच्छा, फिर ये दो लोग एक्स्ट्रा हैं। सुनील छेत्री के बारे में आपको क्या याद रखना, पहले फुटबॉलर हैं जिनको खेल रत्न पुरस्कारों के लिए नामित किया है, तो अपॉइंट ही पहली बार हुए हैं, अब दिया जाएगा नहीं दिया जाएगा ये अलग बात है। मिताली राज जो है महिला क्रिकेटर है, इनको भी इस बार अपॉइंट किया है और बहुत ज़्यादा चांस है इनको इस बार भी मिल भी जाएगा। तो इनका नाम याद करना है क्या अभी आपको? जी बिल्कुल नहीं, मैं तो नहीं कहूँगा कि इनका नाम आप लोग याद कीजिए। क्यों कहूँगा ऐसा, इसके पीछे रीज़न यही है सिंपल सा, क्योंकि अभी अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो है इनको मिला नहीं है। ये जानकारी आप लोग अभी खेल रत्न पुरस्कार नहीं दिए गए हैं, जब भी दिए जाएंगे सबसे पहले और सबसे सही जानकारी आपको exam tak पर मिल जाएगी। सो वेट कीजिएगा, जब भी दी जाएगी मैं आपको current affairs पे भी और टू पॉइंट ज़ीरो चैनल पर भी वीडियो बनाकर बता दूंगा। अभी नहीं दिए गए, इनको अपॉइंट किया है सिर्फ, इनमें से जो है चार या पाँच लोगों को मैक्सिमम मिलेगा। सो किन को मिलेगा ये पहले से याद करने की ज़रूरत भी नहीं है। फिर भी अगर आपको याद करना तो कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ज़्यादा याद करने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हाँ कम से कम कितना याद करना वो मैं आपको बताऊंगा कि इतना तो करना ही पड़ेगा।
जिनको चार या पांच लोगों को फाइनली अवार्ड दिए जाएंगे उनका नाम तो फिर याद रखना ही पड़ेगा। फोर्थ क्वेश्चन कौन सा, किस राज्य ने गो ग्रीन योजना शुरू की है? तो गो ग्रीन योजना क्या है, गुजरात सरकार ने शुरू की है, आपको याद रखना। जो अगर बात करें टू व्हीलर है ना, टू व्हीलर में जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स है ना उनके उपयोग को बढ़ावा देने के लिए जो रोजाना अपने काम में टू व्हीलर्स का यूज करते हैं उनको अगर बात की इलेक्ट्रिक बाइक या इलेक्ट्रिक जो स्कूटर है वो परचेज करने के लिए जो है कुछ न कुछ सब्सिडी दी जाएगी। यही है गो ग्रीन योजना गुजरात सरकार की। यहाँ भी अभी यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी। दोपहिया वाहनों की खरीदारी को बढ़ाने के लिए गो ग्रीन योजना शुरू की है। जो संगठित क्षेत्र के जो श्रमिक है उनको थर्टी परसेंट तथा जो निर्माण क्षेत्र जो असंगठित है उनको फिफ्टी परसेंट या फिर तीस हज़ार जो भी कम प्राइस होगी वो उनको दी जाएगी सरकार के द्वारा एक तरह से सब्सिडी के रूप में कि आप लोग जो है इलेक्ट्रिक वाली जो है ये बाइक खरीद लीजिए। तो यही है गो ग्रीन योजना, थोड़ा सा याद रखना है, गुजरात सरकार ने शुरू की है। अच्छा, गुजरात में अगर बात करें कच्छ के रण में हाल ही में जो है बन्नी भैंस की नस्ल से पहला आई वी एफ बच्चा पैदा हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा आपको क्या याद रखना है, गुजरात का जो कोस्टल एरिया ये सबसे लंबा है। साथ में अगर बात की कैपिटल मिलेगी गांधीनगर, जहां पर अभी डिफेंस एक्सपो होने वाला है अगले साल। साथ में इंडिया अफ्रीका डिफेंस टॉक भी होने वाली है। एंड अहमदाबाद सबसे बड़ा सिटी है, अहमदाबाद की I P L team भी शामिल हुई है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम है यहाँ पर। एंड यहाँ के सी एम कौन है, भूपेंद्र पटेल जो है प्रेजेंट टाइम में सी एम है। एंड आचार्य देवव्रत जो है ये है राज्यपाल प्रेजेंट टाइम है गुजरात के। ये थोड़ा सा आपको याद रखना है गुजरात के बारे में। नेक्स्ट अगर बात की जाए पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में शवकत मिर्जियोवेव ये किस देश के दोबारा राष्ट्रपति बने एंड ये सेकंड ही है। इनसे पहले जो थे वो नाइनटीन नाइन्टी वन से जो है अगर बात की जाए दो हज़ार सोलह तक रहते, फिर उनकी डेथ हो गई और ये बन गए। अच्छा, नाइनटीन नाइन्टी वन से ही क्या उज्बेकिस्तान वगैरह आज़ाद हुए? तो जी हाँ बिल्कुल, पहले ये सब यू एस एस आर के ही पार्ट थे जो सेंट्रल एशिया के देश हैं। सोलह देश अलग हुए थे, पंद्रह देश अलग है एंड रशिया एक अलग है। तो ये सोलह देश एक ही देश हुआ करता था। आप लोग इमेजिन कीजिए आज से तीस साल पहले एक इतना बड़ा देश मौजूद था, मतलब पूरा एशिया एंड आधे से ज़्यादा यूरोप को भी कवर कर रहा था। इतना बड़ा देश कोलैप्स कर गया और उसके बाद ये सोलह देश अलग अलग बने। तो ये अभी जो है शवकत मिर्जियोयेव ये उज्बेकिस्तान के दोबारा राष्ट्रपति चुने गए। इनका नाम बहुत चर्चा में है, इसलिए याद रखना। डेमोक्रेटिक पार्टी से है, वहाँ पर भी लेबर डेमोक्रेटिक पार्टी नाम से कुछ पार्टी है, याद रखने की जरूरत नहीं है, इनका नाम जरूर से याद रखना, शवकत मिर्जियोयेव। उज्बेकिस्तान की अगर बात की जाए तो मैं आपको बता दूं उज्बेकिस्तान की कैपिटल क्या मिलेगी, उज्बेकिस्तान की कैपिटल मिलेगी ताशकंद। एंड साथ में अगर बात की जाए करेंसी क्या है, सोम है उज्बेकिस्तान की करेंसी। ये दो चीज़ें जरूर से याद रखना। सेंट्रल एशिया के जो देश है ना उनकी कैपिटल याद ही नहीं होती, मतलब नाम ही इतना कंफ्यूजिंग है। अभी मैं आपको मैप बताऊंगा। कजाकिस्तान की कैपिटल क्या है, नूर सुल्तान है, ठीक है, तो नूर सुल्तान आपको याद रखना कजाकिस्तान की कैपिटल है। किर्गिस्तान की कैपिटल क्या मिलेगी, बिश्केक, ठीक है ना, किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक मिलेगी। एंड यहाँ पर हाल ही में भारत ने आपको पता होगा किर्गिस्तान को दो सौ मिलियन डॉलर का एल ओ सी भी जारी किया था। साथ में उज्बेकिस्तान की मैंने आपको बता दिया ताशकंद है।
ताजिकिस्तान, ताजिकिस्तान की क्या मिलेगी? दुशांबे, दुशांबे है ताजिकिस्तान की। एक और देश है तुर्कमेनिस्तान, शायद इसमें ऑप्शन में नहीं डाला है। तुर्कमेनिस्तान की कैपिटल क्या मिलेगी? अश्कबात, ठीक है ना। तो अश्कबात जो है ये तुर्कमेनिस्तान की कैपिटल है। पांच देश है सेंट्रल एशिया के, इनके नाम सेम है लेकिन कैपिटल सबकी अलग अलग याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मैं आपको मैप में दिखा दूँ, सभी देश दिख जाएंगे। ये इमेजिन कीजिए, ये पाकिस्तान तो आपको याद है कि इंडिया के जस्ट पास में, उसके ऊपर है अफगानिस्तान, फिर यहाँ पर मिलेगा आपको ईरान, ईरान के ऊपर ये है कैस्पियन सागर, कैस्पियन सागर के इस साइड है और चाइना के इसके बीच में जो है ये पांचों के पांचों देश मौजूद हैं। अब इन पांचों के पांचों देश को देख लीजिए। उज्बेकिस्तान जो है लगभग बीच में ही दिखता है आपको यहाँ पर, जो कि अभी रेड कलर के बॉर्डर के बीच में ये पूरा का पूरा उज्बेकिस्तान है। ऊपर है कजाकिस्तान, जो कि विश्व का दसवां सबसे बड़ा देश है इन टर्म्स ऑफ एरिया, बहुत बड़ा देश है कजाकिस्तान सेंट्रल एशिया में। फिर यहाँ पर मिलेगा किर्गिस्तान, चाइना बॉर्डर के साथ में मिलेगा किर्गिस्तान, किर्गिस्तान के नीचे मिलेगा ताजिकिस्तान। एंड इस साइड उज्बेकिस्तान के साइड इस साइड जो है लेफ्ट साइड में मिलेगा तुर्कमेनिस्तान, जो कि कैस्पियन सागर में सीमा साझा करता है। और ये जो है तुर्कमेनिस्तान है, अश्कबात इसकी कैपिटल है, इसकी ताशकंद है, इसकी नूर सुल्तान है। किर्गिस्तान की क्या है बिश्केक है, ताजिकिस्तान की क्या है दुशांबे। तो सबकी याद हो गई, सबके कैपिटल धीरे धीरे रेगुलर current affairs देखेंगे तो मैं टाइम टू टाइम जो है रिवाइज करवाता रहूँगा। अच्छा, कैस्पियन लेक जो है ना ये विश्व की सबसे बड़ी झील है अगर बात की जाए, लेकिन विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? वो है सुपीरियर झील, यू एस में है एंड कनाडा में है सुपीरियर झील। साथ में अच्छा, ये तो विश्व की सबसे बड़ी हो गई मीठे पानी की। विश्व की सेकंड सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी हो गई? लेक विक्टोरिया हो गई, अफ्रीका में है, जहाँ से नील नदी जो है निकलती है, तो वो विक्टोरिया झील जो है सेकंड लार्जेस्ट रिवर है और मतलब लेक है। ओके, तो ये सब हो गया उज्बेकिस्तान के बारे में एंड इन सेंट्रल एशियाई देशों के बारे में। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की। हाल ही में कहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट का बल्ला बनाकर जो है Guinness book of world record बनाया है। इस बल्ले से कौन सिक्स मारेगा यार, ये बल्ला किसी को दे दिया ना भाई साहब छक्के पे छक्का पड़ेगा। लगभग जो है पचास से साठ फीट है, ये लंबा है शायद, ठीक है ना। एंड now ton जो है इसका वजन मिलेगा आपको। अभी मैं आपको इसका फोटो भी यहाँ पर शो करना चाहूँगा, ये आप लोग देख पाएंगे। ये बल्ला है, ठीक है ना, ये उसका जो है हैंडल है एंड ये पूरा का पूरा ये बल्ला है। अच्छा, तो फिर इतना लंबा बल्ला क्यों बनाया है, किसके लिए बनाया है? इंडिया की जो टीम है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए गई है, उनको अगर बात की जाए मैसेज सेंड करने के लिए कि आप वर्ल्ड कप लेकर आओ, तो इसलिए जो है ये बल्ला अभी हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा बनाया गया है। एंड ये जो है Guinness book of world record भी बन गया है। ये तो बहुत आसान है, ठीक है ना, Guinness book of world record बनना कोई आ, मुश्किल बात नहीं है। आप लोग देख लीजिएगा, क्रिकेट का बल्ला जो है हैदराबाद में भी ये है, तो थोड़ा सा याद रखना। अच्छा, हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन है? मोहम्मद अजरुद्दीन, जो फॉर्मर इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन है मोहम्मद अजरुद्दीन, वो हैदराबाद क्रिकेट टीम के मतलब हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं।
उन्हीं के नेतृत्व में ये बल्ला बनाया गया। तो थोड़ा सा ये याद रखना कि कहाँ पर ये बनाया गया है, तो हैदराबाद में बनाया गया है। हैदराबाद की अगर बात करते हैं, मूसी नदी के किनारे स्थित है एंड तेलंगाना की कैपिटल मिलेगी आपको, याद रखना ये भी तेलंगाना की कैपिटल है। तेलंगाना दो जून को अगर बात की अलग राज्य बना दो हज़ार चौदह को, ठीक है जी, ये सब आपको याद रखना। के चंद्रशेखर राव अभी प्रेजेंट टाइम में तेलंगाना के सी एम है और तमिलसाई सौंदरराजन जो है तेलंगाना की है राज्यपाल। नेक्स्ट है सातवां क्वेश्चन, भारत का पहला voice based social media app Hoote किसने लॉन्च किया है? तो ये जो है अभी लॉन्च किया, बहुत ही अलग तरह का कॉन्सेप्ट है और इस तरह का भारत का पहला है। ये रजनीकांत की बेटी है, उनका नाम शायद कुछ अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, तो उन्होंने जो है ये लॉन्च किया। लेकिन लॉन्च किसने किया? तो लॉन्च रजनीकांत ने किया है। उसको ऐप को किसने बनाया या को फाउंड किसने किया है? तो रजनीकांत की बेटी है जिसने इस ऐप को बनाया। तो थोड़ा सा आपको याद रखना है। अच्छा, voice based social media app मतलब इसका मतलब क्या होगा? जैसे आपने बहुत सारे, जैसे अमिताभ बच्चन, तो इंस्टाग्राम पर तो उनको देखा होगा या फेसबुक पे देखा होगा, लेकिन उनकी वॉइस शायद आपने नहीं सुनी होगी। अब अमिताभ बच्चन की तो वॉइस पिछले एक साल से फ़ोन में सुन सुन के हम लोग पागल हो चुके हैं, लेकिन हर एक्टर की या हर आपके जो है मनपसंद जो स्टार होता है उनकी आवाज़ के रूप में आप लोग अगर मैसेज सुनना चाहते हो ना, साठ सेकंड तक आप लोग इस ऐप के थ्रू सुन सकते हैं। प्ले स्टोर पर अवेलेबल है हूते ऐप, डाउनलोड करने मत बैठ जाना, कोई आपके मतलब का नहीं है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है कि voice based social media app जो है भारत का फर्स्ट है ये हूते। तो ये थोड़ा सा चेन्नई से लॉन्च किया है। कहाँ से लॉन्च किया? चेन्नई से। एंड ये रजनीकांत की बेटी ने लॉन्च किया है। सर्च कर लेना, रजनीकांत की बेटी का नाम आ जाएगा गूगल पे। नेक्स्ट है आठवां क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने चौंतीस चिल्ड्रन फ्रेंडली पुलिस स्टेशन खोलने की घोषणा की है? काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है। चौंतीस अलग अलग जो है पूरे स्टेट में ऐसे चिल्ड्रन फ्रेंडली पुलिस स्टेशन की स्थापना की जाएगी, या जो ऑलरेडी है उनको जो है चिल्ड्रन फ्रेंडली पुलिस स्टेशन में कन्वर्ट करेगी। ये उड़ीसा सरकार करने वाली है, आपको याद रखना है। अच्छा, फिर चिल्ड्रन फ्रेंडली पुलिस स्टेशन क्यों खोले? वहाँ पर जो दीवारें होंगी वहाँ पर कुछ ना कुछ चिल्ड्रन से रिलेटेड खेलने जैसी कोई पेंटिंग्स होगी, वहाँ पर लाइब्रेरी होगी, कुछ ना कुछ मतलब चिल्ड्रन जिस तरह से खुश रह सकते हैं ना उस तरह की वहाँ पर जो है थाने में पूरा माहौल दिए जाने की मतलब अगर बात की जाए कोशिश की जाएगी, ताकि अगर कोई बच्चा थाने में भी आता है तो उसका एकदम से अजीब ना लगे, उसकी जो है साइकोलॉजी पे ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े। इसलिए ये थर्टी फोर चिल्ड्रन फ्रेंडली जो है पुलिस स्टेशन उड़ीसा सरकार ने शुरू किए हैं। रियल में उड़ीसा सरकार जो नवीन पटनायक की जो सोचने की जो तरीका है ना बहुत ही अलग होता है, बहुत ही अच्छा। सी एम है प्रेजेंट टाइम है नवीन पटनायक, राज्यपाल कौन है? गणेशी लाल जो है राज्यपाल है। भुवनेश्वर मिलेगी आपको कैपिटल, एंड भुवनेश्वर जो है ना फर्स्ट हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन वाला पहला सिटी बना है इंडिया का। साथ में पुरी यहाँ का एक और इम्पोर्टेंट सिटी है, भगवान जगन्नाथ जी का मंदिर है। रथ यात्रा कहाँ पर निकलती है? तो रथ यात्रा पुरी में ही निकलती है। पुरी जो है अगर बात की जाए मतलब जो है पेयजल, ये जो है पीने का जो पानी है ना शुद्ध पल, शुद्ध जल, ये नल के जरिए पहुंचाने वाला पहला सिटी बना था पुरी उड़ीसा का। इसके अलावा उड़ीसा में आपको क्या याद रखना, सिमलीपाल एंड भीतरकनिका, ये दो नेशनल पार्क आपको याद रखना है, ये उड़ीसा से संबंधित हैं। साथ में अगर बात करें चिल्का झील जो कि भारत की लार्जेस्ट झील है, ये तो सबको पता है। पूछ ले क्वेश्चन की भारत का पहला रामसर साइट कौन सा है, तो पहला रामसर साइट जो है चिल्का लेक ही है उड़ीसा की। अभी भारत में कितने रामसर साइट है, फोर्टी सिक्स है। आ, तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना। बाकी रामसर साइट वगैरह पे EXAM TAK की वेबसाइट पर लिखा हुआ है आर्टिकल, ये सब आपको याद रखना है। अब ये था आज का डिटेल। अभी मैं आपको कुछ बता दूं, उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने जो है अगर बात किया अनाउंसमेंट किए हैं thirty four children friendly police station बनाने के लिए। एंड साथ में अगर बात की जाए यहाँ पर जो है ये तो हो गया। अब नेक्स्ट अगर बात की जाए अर्लियर अगर बात की, इससे पहले उड़ीसा जो है पहला स्टेट बना था जिसने let's read campaign शुरू किया था। Let's read campaign क्यों शुरू किया था, ये सुंदरगढ़ पुलिस ने किया था उत्तर उड़ीसा में। ये इसका एम क्या था, to make police station more children friendly. तो चिल्ड्रन फ्रेंडली बनाने के लिए सुंदरगढ़ पुलिस ऑलरेडी ये जो है इस तरह का कार्यक्रम लॉन्च कर चुकी है। अब पूरे स्टेट भर में लॉन्च कर दिया। Let's read जो है ये भी उड़ीसा से संबंधित है। ये थोड़ा सा आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। अब है आज का क्वेश्चन। आज का क्वेश्चन कौन सा है, आसियान के बारे में आपको लिखना है। कल मैंने आपको बताया था इंडिया आसियान की अट्ठारहवीं मीटिंग हुई, आसियान के देशों के बारे में बताया था। आप लोग लिखिएगा कितने देश हैं आसियान में, ठीक है ना। मैं यहाँ पर लिखने ही वाला था कितने देश हैं आसियान के बारे में, स्थापना कब हुई थी, हेडक्वार्टर्स कहाँ मिलेगा, तो ये सब लिखिएगा। एक दो देश का नाम याद है तो भी लिख सकते हैं आप लोग। तो यही था आज का वीडियो, कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। एंड जय हिंद, जय भारत।